तो नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप लोगों का स्वागत है हमारे YouTube channel coin old is gold में। वीडियो शुरू करने से पहले मैं आप लोगों से एक बात कहना चाहता हूं, आपके पास पुराने सिक्के या नोट हैं, आपको उसके बारे में कोई भी जानकारी चाहिए तो आप कमेंट में पूछ सकते हैं। और दोस्तों, आज की इस वीडियो में आपको जानकारी देने वाला हूं कॉपर निकल के एक रुपये के वैल्यूएबल कॉइन के बारे में। मैंने पहले कभी इस सिक्के की जानकारी किसी सिंगल वीडियो में नहीं दी है। इस सिक्के की वीडियो बनाना इसलिए ज़रूरी है, अगर कोई एक रुपये का सिक्का सौ गुना ज़्यादा कीमत दे रहा है तो उसकी वीडियो बनाना ज़रूरी हो जाता है। और ये सिक्का स्केयर की कैटेगरी में आता है। वीडियो में अंत तक बने रहिए। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना, उस बेल नोटिफिकेशन को ऑल पर सेलेक्ट कर लें ताकि आने वाली वीडियो की जानकारी आपको सबसे पहले मिले। मेरे चैनल के माध्यम से आपको 100% सही जानकारी मिलती है, सटीक जानकारी मिलती है, क्योंकि मैं खुद एक कॉइन कलेक्टर हूँ, कॉइन्स पर बारीकी से अध्ययन करता हूँ, रिसर्च करता हूँ, उसके बाद ही आपके सामने अपनी वीडियो लाता हूँ। तो आपको सपोर्ट करने की ज़रूरत है ऐसे जेन्युइन चैनल को, क्योंकि फेक चैनल की काफ़ी ज़्यादा भरमार है, तो आपको सही चैनल को सपोर्ट करना चाहिए, क्योंकि मेरी वीडियो के माध्यम से हज़ारों लोगों को बेनिफिट मिलता है। उनके घर में पड़े हुए सिक्के की जानकारी उनको मिलती है, क्या उनके सिक्के कॉमन की कैटेगरी में आते हैं या रेयर की। तो जानते हैं आज की इस वीडियो में 6 ग्राम के कॉपर निकल के 1989 के इस सिक्के के बारे में। ये सिक्का काफ़ी ज़्यादा खास है, क्योंकि हो सकता है ये सिक्का आगे चलकर भविष्य में रेयर की कैटेगरी में आ जाए, क्योंकि काफ़ी समय से मैंने देखा है कुछ समय पहले जो सिक्के स्केयर की कैटेगरी में आते थे, अभी उन सिक्कों की प्राइस काफ़ी ज़्यादा बढ़ गई है या उनमें से कुछ सिक्के रेयर की कैटेगरी में आ चुके हैं। तो इन सिक्कों के बारे में सही जानकारी आज की इस वीडियो में आपको मिलेगी। 1989 का एक रुपये का कॉपर निकल का ये सिक्का भारत की चार अलग अलग मिंटों से ढाला गया, बॉम्बे, कलकत्ता, हैदराबाद और नोएडा। इस तरह के डिजाइन और वजन के सिक्के 1982 से लेकर 1991 तक अलग अलग टकसालों से ढाले गए थे। एक रुपये के इस सिक्के के डिजाइन के बारे में बात करें तो कॉइन के रिवर साइड सबसे ऊपर लिखा हुआ है रुपया, बीच में डेमोनेशन वन, दोनों तरफ यहाँ पर देखने को मिलेगा गेहूं की दो बालियां, इंग्लिश में यहाँ पर लिखा है रुपी, नीचे ईयर मेंशन है 1989 और उसके नीचे मिंट मार्क।
कॉइन की ओवर साइड देखेंगे तो बीच में अशोक स्तंभ, दोनों तरफ भारत और इंडिया हिंदी और इंग्लिश में, और नीचे सत्यमेव जयते। जैसे मैंने बताया ये सिक्का भारत की चार मिनटों में ढाला गया, बॉम्बे, कलकत्ता, हैदराबाद और नोएडा। तो इसमें बॉम्बे, कलकत्ता और हैदराबाद कॉमन की कैटेगरी में आते हैं। जबकि अगर आपके पास 1989 का ये नोएडा मिंट का सिक्का है तो ये सिक्का स्केयर की कैटेगरी में आता है। यूएनसी कंडीशन में इस सिक्के की कीमत करीब करीब सौ रुपये होती है, लेकिन अगर ये सिक्का आपके पास फाइन कंडीशन से लेकर एक्स्ट्रा फाइन कंडीशन तक है तो इसकी कीमत पचास रुपये से लेकर अस्सी रुपये तक हो सकती है। तो एक रुपये का सिक्का यूएनसी कंडीशन में 1989 का नोएडा मिंट का ईयर के नीचे round mint mark, dot mint mark होना चाहिए। तो आप लोगों को इस सिक्के के हंड्रेड रुपीज़ मिल जाएंगे। दोस्तों वीडियो अच्छी लगी लाइक कर देना, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मैं आपके लिए रोज़ ऐसी नॉलेजेबल और इंटरेस्टिंग वीडियो लाता रहता हूं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।